नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज हम लोग पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता का धर्म एवं पूजा पद्धति। अगर हम हड़प्पा सभ्यता के धर्म की बात करें तो सिंधु निवासियों का धर्म काफ़ी विकसित था। मैं इसको थोड़ा सा, चलिए ठीक है। सिंधु निवासियों का धर्म काफ़ी विकसित था। ऐसा प्रतीत होता है कि बहुदेववादी होते हुए भी सिंधु निवासी एक ईश्वरीय सत्ता से परिचित थे। मतलब बहुदेववादी, कई प्रकार के देवी देवता, देवताओं की पूजा होती थी, इसके बावजूद भी उन्हें पता था कि एक ईश्वरीय सत्ता क्या होती है। इसी सत्ता को विश्व के सृजनात्मक शक्ति समझते थे। इसी सृजन शक्ति के प्रतीक के रूप में उन्होंने परम पुरुष और परम नारी के द्वंद्वात्मक धर्म का विकास किया था। हिंदू धर्म के पार्वती, पार्वती परमेश्वर की कल्पना का आदि रूप हम सिंधु तट पर देखते हैं। आज जो हम देखते हैं पार्वती और पार्वती जी और शंकर जी, या जिसे हम परमेश्वर कहते हैं, भोलेनाथ कहते हैं, तो उसका कहीं ना कहीं प्रतीक हमें सिंधु घाटी सभ्यता में नज़र आता है। वैसे कुछ प्रमाण हमको मिले हैं, अभी हम लोग आगे बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे शिव परम पुरुष की उपासना। शिव परम पुरुष की उपासना में सबसे पहले आप इसको देख लीजिए थोड़ा सा, ये देखिए सिंधु प्रदेश में मैके महोदय, महो-, अ, मैके जो है एक इतिहासकार हैं, ब्रिटिश इतिहासकार हैं। तो मैके महोदय को एक मुद्रा मिली है और इसके मध्य में एक नग्न शरीरी व्यक्ति योग मुद्रा में बैठा हुआ है। नग्न शरीरी मतलब कपड़ा नहीं पहने हुए है, योग मुद्रा में बैठा हुआ। यहाँ पर आप देखिए ये बैठा हुआ है व्यक्ति। इसके शीर्ष पर कोई त्रिशूल के समान वस्तु है, ये देखिए ये त्रिशूल के समान कोई वस्तु नजर आ रही है। और योगी के बाएं ओर एक गैंडा है, बाएं ओर ये देखिए एक गैंडा है और एक भैंसा भी है, यहाँ पर एक भैंसा है, एक गैंडा और एक भैंसा है तथा दाईं ओर एक हाथी और एक व्याघ्र है, यानी बाघ है। तो ये देखिए ये हाथी है और ये व्याघ्र है। जो चीज़ें मैंने लिखी हैं वो चीज़ें आपको इसमें दिख भी रही हैं। हाँ, तो एक व्याघ्र है, उसके सम्मुख एक हिरन भी है, यहाँ देखिए हिरन भी है। अधिकांश विद्वानों का मत है कि संपूर्ण दृश्य को देखने से ऐसा प्रतीत होता है कि यह शिव जी का चित्र है। तो अब इस चित्र को देखकर अधि-, अधिकांश विद्वान यही अंदाज़ा लगाते हैं कि ये जो चित्र है भगवान शिव का है। वर्तमान में जिन्हें हम शिव कहते हैं उनका रूप पहले ऐसे था सिंधु घाटी सभ्यता में, ऐसे ही लोग उनको देखते थे।
तो ये तो परम पुरुष की उपासना हो गई। अब यहाँ पर एक परम नारी या फिर परमा नारी की उपासना की भी बात आती है, इसको भी देख लेते हैं। परमा नारी की उपासना। परम पुरुष के साथ साथ सिंधुवासियों ने परमा नारी की भी कल्पना की थी। मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, चन्हूदड़ो आदि स्थानों पर मिट्टी की बनी हुई बहुसंख्यक नारी की मूर्तियां मिली हैं। इनमें नारी प्रायः नग्न रूप में प्रदर्शित की गई है। जो नारी हैं वो नग्न रूप यानी कि कपड़ा नहीं उनके ऊपर, उसके कमर में एक पटका और मेखला, गले में गुलूबंद अथवा हार रहता है। तो ये देख लीजिए, इसी को बोलते हैं पटका। और, और अगर हम बात करें पटका और ये मेखला हो गया, और यहाँ देखिए गले में देखिए, इसको आप गुलूबंद कह सकते हैं या फिर हार कह सकते हैं। शीश पर कुल्हाड़ी की आकृति की कोई वस्तु है, ये देखिए ये कुल्हाड़ी टाइप का है, ये कुल्हाड़ी टाइप का है। देखिए अधिकांश विद्वानों का मत है कि यह नारी मातृ देवी है, यानी कि माता पार्वती है, ऐसा माना जाता है। तो पार्वती और शिव की परिकल्पना यहाँ पर की गई है इनको देख करके। लिंग पूजा, सिंधु घाटी सभ्यता में लिंग पूजा भी होती थी। प्रमाण मिले हैं इसके बहुत सारे, वहाँ पर लिंग टाइप के कुछ वस्तुएं मिली हैं, शिवलिंग टाइप के। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में बहुसंख्यक लिंग मिले हैं, ये देखिए जैसे आज शिवलिंग होते हैं वैसे ही मिले हैं। यह साधारण पत्थर, लाल पत्थर, नीले सैंडस्टोन, ये पत्थरों के प्रकार हैं। चीनी मिट्टी अथवा सीप के बने हैं। हिंदू धर्म में लिंग पूजा कदाचित सिंधुवासियों की देन है। तो अब चूँकि आज भी हमारे यहाँ लिंग पूजा होती है, शिवलिंग की पूजा होती है, तो ऐसा माना जाता है कि कहीं ना कहीं इसकी शुरुआत सिंधु घाटी सभ्यता से ही हुई है। फिर यहाँ पर योनि पूजा, तो योनि पूजा भी होती थी, जैसे लिंग पूजा वैसे योनि पूजा भी होती थी। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में बहुसंख्यक छल्ले मिले हैं, छल्ले कुछ इस टाइप के मिले हैं। तो यह छल्ले पत्थर, चीनी मिट्टी अथवा सीप के बने हुए हैं। अधिकांश विद्वान इन छल्लों को योनियाँ मानते हैं। उनका मत है कि सिंधु निवासी लिंग पूजा के साथ साथ योनि पूजा भी करते थे। ऋग्वेद में योनि पूजा का उल्लेख नहीं आता, हिंदू धर्म की यह पूजा भी सिंधुवासियों की ही देन है। तो लिंग, लिंग पूजा हुई या योनि पूजा हुई, ये सब कहीं ना कहीं सिंधुवासियों की ही देन है, ऐसा माना जाता है, विद्वानों का ऐसा मानना है। देखिए इतिहास में को, कोई भी चीज़ निश्चित रूप से नहीं कह सकते कि ऐसा ही था, बट जो प्रमाण मिलते हैं, जो साक्ष्य मिलते हैं, उसके आधार पर अनुमान लगाया जा सकता है कि हाँ ऐसा रहा होगा।
वृक्ष पूजा, वृक्ष पूजा के भी साक्ष्य मिले हैं सिंधु घाटी सभ्यता में। खुदाई में विविध वृक्षों की अनेक मूर्तियाँ मिली हैं। वृक्षों की मूर्तियाँ मिली मतलब, मतलब जो मूर्तियाँ मिली हैं उसमें, अ, उसकी जो डिज़ाइनिंग की गई है वो वृक्ष टाइप की की गई है। इनसे प्रतीत होता है कि सिंधु निवासी वृक्ष पूजा भी करते थे। अ, ऐसा प्रतीत होता है कि सिंधु प्रदेश में पीपल का वृक्ष सबसे अधिक पवित्र माना जाता था। इसके अलावा बात करें तो पशु पूजा भी होती थी। सिंधु प्रदेश में पशु पूजा भी प्रतिष्ठित थी। मोहनजोदड़ो में एक ताम्रपत्र पर काट कर बनाया गया बनाया गया, ये थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक है, यहाँ पर काट कर एक बैल बना है, ये देखिए यहाँ पर थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। मोहनजोदड़ो में एक ताम्रपत्र पर काट करके बनाया गया एक बैल का चित्र मिला है। आप इस तरह से लिख सकते हैं, ये देखिए। और ये जो बैल है ये शक्ति का प्रतीक माना जाता था, बैल को शक्ति का प्रतीक माना जाता था, समझा जाता था। सिंधु प्रदेश में भैंस और भैंसा की भी अनेक मुद्राओं पर चित्र मिले हैं। सिंधु निवासी गाय की भी पूजा करते थे अथवा नहीं, यह निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। देखिए बैल, भैंसा और भैंस के तो साक्ष्य मिलते हैं कि हाँ इसकी पूजा क-, करते थे, लेकिन गाय की पूजा करते थे अथवा नहीं ये निश्चित रूप से नहीं कहा, कहा जा सकता, क्योंकि गाय के निशान नहीं मिले हैं। नाग पूजा के उदाहरण सिंधु प्रदेश में अवश्य मिले हैं, नाग पूजा होती थी। जल पूजा, मोहनजोदड़ो में एक विशाल और सुदृढ़ स्नान कुंड मिला है। इसके भीतर उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। कुंड के चारों ओर बरामदे बने हैं और उनके पीछे कमरे। विद्वानों को अनुमान है कि यह स्नान कुंड धार्मिक स्नानों में काम आता था। यहाँ स्नान होना चाहिए, धार्मिक स्नानों में काम आता था। ये देखिए, ये है कुंड, स्नान कुंड। उत्तर और दक्षिण में सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इसके अब चूँकि ये ढह गया है तो इधर चारों तरफ कमरे बने होते थे ऐसे, और बीच में नहाने का स्थान होता था। दक्षिण और उत्तर की ओर सीढ़ियाँ हैं। प्रतीक पूजा भी होती थी। प्रतीक मतलब कुछ ऐसे चिन्ह, कुछ ऐसे प्रतीक होते थे, सिंबल्स होते थे, उनकी भी पूजा होती थी। जैसे आज हमारे यहाँ हिंदू धर्म में ओम है या फिर स्वास्तिक, ये देख सकते हैं, पूजा होती है, ऐसे उस टाइम भी हुआ करती थी। तो सिंधु प्रदेश में अनेक स्थलों पर सींग, स्तंभ और स्वास्तिक के चित्र मिले हैं। सींग, सींग के चित्र मिले हैं, स्तंभ के चित्र मिले हैं, स्वास्तिक के चित्र मिले हैं। इनका कुछ धार्मिक महत्व था।
मुद्राओं पर अंकित कुछ स्तंभों के ऊपर द्वीप जलते दिखाए गए हैं। द्वीप, यहाँ द्वीप होना चाहिए। खुदाई में चक्र और क्रॉस के भी चिन्ह मिले हैं। तो ऐसा माना जाता है इन सारे प्रतीकों का कोई महत्व था या वहाँ पर आप पूजा कह सकते हैं कि होती थी। अब बात करते हैं मूर्ति पूजा और मंदिर की, इसको ध्यान से देखना। देवी देवता और पशु पक्षियों, स्तंभों, प्रतीक चिन्हों के निर्माण और अंकन से प्रतीत होता है कि सिंधु निवासी साकार उपासना करते थे। साकार कहने का मतलब है कि वे मूर्ति पूजा करते थे, ऐसा माना जा सकता है, क्योंकि कई प्रकार की चीज़ें मिले हैं, मूर्तियाँ वगैरह मिल, मिली हैं और ये देखिए आप प्रतीक चिन्ह भी मिले हैं। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि सिंधु निवासी साकार पूजा करते थे, साकार उपासना करते थे। उनके समाज में मूर्ति पूजा प्रचलित थी, मूर्ति पूजा प्रचलित थी, ये सही है। यह मूर्तियाँ मंदिरों में प्रतिष्ठित की जाती हैं अथवा नहीं, इस पर कुछ निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। प्रत्यक्ष रूप से खुदाई में मंदिर के कोई साक्ष्य नहीं मिले। तो अब ये जो मूर्तियाँ थीं ये मंदिर में स्थापित की जाती थी या नहीं, ये हम नहीं कह सकते, क्योंकि प्रत्यक्ष रूप से अगर देखें तो मंदिर का कहीं भी साक्ष्य नहीं मिला है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि मूर्ति पूजा के साक्ष्य मिले हैं, मूर्तियों के साक्ष्य मिले हैं, लेकिन, लेकिन मंदिर के साक्ष्य नहीं मिले हैं। लेकिन कुछ विद्वानों की यह राय है कि मोहनजोदड़ो में जहाँ आज कुषाणकालीन, देखिए यहाँ कुषाणकालीन होगा, कुषाणकालीन स्तूप स्थित है, उसी के नीचे सिंधुवासियों का मंदिर दबा पड़ा है। कुछ विद्वान ये कहते हैं कि जहाँ आज कुषाणकालीन स्तूप बना हुआ है, स्थित है, उसके नीचे अगर हम खुदाई करें तो सिंधुवासियों का मंदिर पाया जा सकता है, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं हुआ है कि वो मंदिर है या कुछ और है। तो अभी आप ये मान के चले कि मंदिर के साक्ष्य नहीं मिले। तो ये तो रही सिंधु निवासियों, सिंधु निवासियों की पूजा पद्धति, उनका धर्म। आगे हम लोग पढ़ेंगे सिंधु निवासियों का आर्थिक संगठन और उनकी सामाजिक स्थिति के बारे में। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।